Hi guys, welcome you again on the bpsc Adda. So हम कवर कर रहे थे pratiyogita darpan जुलाई 2021 हिंदी मासिक पत्रिका को, तो उसी सीरीज़ को हम आगे बढ़ाते हैं। अब तक हमने कवर किया था राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम को। जो विद्यार्थी अभी तक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम वाला वीडियो नहीं देखे हैं, आप जाके प्लेलिस्ट में मिल जाएगा वो वीडियो। इस वीडियो को देखने के बाद आपको उस जा उसको जाके देख सकते हैं। तो इस तरह से अभी मैं आपको बता दूं कि इसमें टोटल तीन पार्ट आपको मिलेंगे। अभी ये पार्ट टू मैं आपको बता रहा हूँ, पार्ट थ्री भी आपको मिल जाएगा। पार्ट टू में आपको क्या क्या मिलेगा, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय के बाद पार्ट टू में हम कवर करने वाले हैं appointment, award, person in news, year and age, books, accident, खेलकूद, इतने सारे पार्ट टू में मिलेंगे। पार्ट थ्री में क्या मिलेगा आपको, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इकोनॉमिक्स अर्थात आर्थिक परिदृश्य, मिसलेनियस, चर्चित अवधारणाएं और स्मरणीय तथ्य अर्थात जो को, कुछ वन लाइनर क्वेश्चन होते हैं उसको भी हम पार्ट थर्ड में कवर कर देंगे। सो ये तीनों पार्ट मिलाकर पूरा जुलाई 2021 महीने का प्रतियोगिता दर्पण हिंदी मासिक पत्रिका कंप्लीट हो जाएगा। चूंकि हमने एक ही वीडियो में कंप्लीट इसको नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वीडियो लंबा जब हो जाता है तो बच्चे जो होते हैं फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं और उसको पूरा देख भी नहीं पाते हैं। तो इसीलिए हमने छोटे-छोटे एक ब्रेक करके एक वीडियो बनाया है, सो that आपके लिए ईजी रहे। आप उसको एक हाफ एन आवर का स्लॉट लीजिए, pratiyogita darpan डेढ़ घंटे में आपका पूरा खत्म हो जाएगा। इसके बाद आपको पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप SSC दे रहे हैं, Railway दे रहे हैं, BPSC दे रहे हैं, UPPCS दे रहे हैं, किसी भी एग्जाम को दे रहे हैं, सो पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से आपको देखने की आवश्यकता उसको नहीं पड़ेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी सेवाएं को। अब यहाँ सबसे पहला जो है हमारा न्यूज़ वो है जी सैप। तो आपको क्या ध्यान रखना है, जी सैप का फुल फॉर्म क्या है। जी सैप का फुल फॉर्म होता है गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्विजिशन प्रोग्राम। ठीक है, गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्विजिशन प्रोग्राम जो टर्म है वो क्या है, अर्थव्यवस्था में तरलता का प्रवाह बढ़ाने के लिए खुले बाजार की क्रियाओं अर्थात ओपन मार्केट ऑपरेशन के तहत सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय खुले बाजार में किया जाता है। मंदी की मौजूद स्थिति को देखते हुए बड़ी मात्रा में सिक्योरिटीज की क्रय अर्थात सिक्योरिटीज एक्विजिशन की आरबीआई की योजना है, जिसका खुलासा चार जून 2021 को घोषित मौद्रिक नीति में किया गया है। इससे बैंक के पास तरलता में वृद्धि होगी तथा वह अधिक ऋण दे सकेगा। ठीक है, तो जी सैप क्या है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक्विजिशन प्रोग्राम है बेसिकली, जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी बेचता है मार्केट में ओपन मार्केट ऑपरेशन के तहत लिक्विडिटी बरकरार रखने के लिए। तो अब इसमें क्या करता है government security acquisition programme, G SAP जो है अब वो जो बेचेगा उसको फिर खरीद देता भी है सरकार। इतनी बातें बस इसके बारे में जानिए। अब हम चर्चा करते हैं Appointment की। तो वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा, अपने दोस्तों के ग्रुप में भी शेयर कीजिए इसको, सो that उनको भी फ़ायदा मिले। Appointment में सबसे पहला नाम है जयंत चौधरी जी का। जयंत चौधरी जी को राष्ट्रीय लोक दल के नए अध्यक्ष के रूप में चुन लिया गया है। पहले ये उपाध्यक्ष थे इस दल का, अर्थात राष्ट्रीय लोक दल के पहले उपाध्यक्ष थे, अब इनको जयंत चौधरी जी को राष्ट्रीय लोक दल, ठीक है, तो क्वेश्चन इस तरह से फॉर्मुलेट होगा कि जयंत चौधरी को किस दल का अध्यक्ष बनाया गया है, तो राष्ट्रीय लोक दल का, या जयंत चौधरी का संबंध किससे है, तो ये राष्ट्रीय लोक दल के अध्यक्ष है। चलिए अगला जो व्यक्ति हैं वो है मृदुल कुमार। इनको मैक्सिको का भारत का राजदूत चुना गया है। मृदुल कुमार को मैक्सिको का भारत का राजदूत चुना गया है। कमेंट सेक्शन में मैक्सिको और सूरीनाम दोनों का आप कैपिटल लिख के बताइएगा मुझे। सूरीनाम का जो भारत के राजदूत चुने गए हैं एस बालाचंद्रन को चुना गया है। तो आपको दो नाम यहाँ से आपको क्या याद रखना है, एस बालाचंद्रन सूरीनाम का और मृदुल कुमार मैक्सिको का। बस एक नज़र दौड़ा लीजिए क्योंकि इस तरह के प्रश्न जल्दी नहीं मिलते हैं, बट कभी कभी अगर पूछ दे तो छूटे नहीं प्रश्न। रामकरण वर्मा जी को अगर हम बात करें तो रामकरण वर्मा जी का जो नाम है सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक के अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है इनको और इनको वहाँ का राजदूत नियुक्त किया गया है। अब इसके बाद जो अगला न्यूज़ है इंपॉर्टेंट है, वो है सुबोध कुमार जी का नाम। सुबोध कुमार जायसवाल जी को सीबीआई के नए निदेशक के रूप में चुना गया है, डायरेक्टर के रूप में चुना गया है। और सीबीआई का फुल फॉर्म होता है केंद्रीय जांच ब्यूरो अर्थात सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो। ठीक है, क्या होता है? Central investigation bureau. और ये सुबोध कुमार जायसवाल जी हैं भारतीय पुलिस सेवा के 1985 बैच के महाराष्ट्र कैडर के अधिकारी हैं। जो आईपीएस आईएएस अधिकारी होते हैं उनको एक कैडर अलॉट होता है Appointment के बाद, तो ये महाराष्ट्र कैडर के हैं और इनको अभी सीबीआई के नए निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। चलिए अगला न्यूज है आईबी से। अब आईबी अर्थात इंटेलिजेंस ब्यूरो। इंटेलिजेंस ब्यूरो का काम होता है इंट प्रोवाइड करना और इंटेलिजेंस ब्यूरो में एक्चुअली अरविंद कुमार जो हैं, अरविंद कुमार को कार्यकाल में एक वर्ष की वृद्धि की गई है। पहले से ही थे ये अरविंद कुमार और उनके कार्यकाल जो सेवा समाप्त होने वाला था उनके कार्यकाल को एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। सो इंटेलिजेंस ब्यूरो के वर्तमान में अभी निदेशक कौन है? अरविंद कुमार हैं। ठीक है, खुफिया ब्यूरो। अब अगला जो न्यूज़ है यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न आपको मिल जाएगा एग्जाम में। ये हैं सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्र। ठीक है, अरुण कुमार मिश्र जी को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अर्थात नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, फिर से वो बोल देता हूँ, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का अध्यक्ष चुना गया है। तो इनका नाम याद रखिएगा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, आपको पक्का प्रश्न मिलेगा आगामी जो भी एग्जाम होगा। ठीक है, अगर वहीं अगर हम बात करें राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का, तो इसका गठन कब हुआ था? 1993 में हुआ था। कभी-कभी इस तरह का भी प्रश्न पूछा जाता है। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन 1993 में हुआ था और सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्र जी को इनका अध्यक्ष चुना गया है। सो याद रखना है, न्यायमूर्ति अरुण कुमार मिश्र राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष चुन लिए गए हैं। चलिए अगला है रॉ। ठीक है, तो आपने सारे एजेंसियों का देख लिया, सीबीआई को आपने देखा, आईबी का देखा, अब आप देख लीजिए रॉ को। रॉ का मतलब होता है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा। रॉ का फुल फॉर्म क्या होता है? रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, ये भी खुफिया एजेंसी है। ठीक है, तो रॉ के निदेशक सामंत कुमार गोयल का भी इस पद पर एक वर्ष का कार्यकाल को बढ़ाया गया है, तो एक वर्ष की वृद्धि, तो इनका नाम है सामंत कुमार गोयल। तो आपको ध्यान रखना है, रॉ के वर्तमान में निदेशक कौन है? सामंत कुमार गोयल। अगला है कुलदीप सिंह। कुलदीप सिंह जो है एनआईए, आपने सुना होगा एनआईए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। जब भी कुछ देखते हैं आतंकवादी संगठनों के द्वारा कुछ अगर हमला होता है या कभी कुछ इस तरह के कॉन्स्पिरेसी होता है तो एनआईए का नाम आप बार बार सुनते होंगे। तो केंद्रीय रिजर्व बल, रिजर्व पुलिस बल अर्थात सीआरपीएफ के महानिदेशक कुलदीप सिंह को एनआईए के अतिरिक्त प्रभार के रूप में इनको सौंपा गया है जिम्मेदारी।
उसके बाद जो अगला न्यूज़ है वो है टीवी नरेंद्रन का। अगला जो नाम है वो टीवी नरेंद्रन का है। इनको 2021-22 के लिए एफ आई सी आई आई अर्थात कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, ठीक है, C I I confederation of Indian industry अर्थात भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। सो टीवी नरेंद्रन को किस के रूप में चुना गया है? भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष बनाया गया है। इतना बात आपको ध्यान में रखना है Appointment से। तो यहाँ तक हमारी जो Appointment वाली न्यूज़ थी वो खत्म होती है। अब हम बढ़ते हैं अवार्ड्स की ओर। तो हमारा जो अगला सेक्शन है अवार्ड्स। अवार्ड्स में जो आपको ध्यान रखना है वो है मिस यूनिवर्स 2020 का नाम। मिस यूनिवर्स 2020 किनको चुना गया है? मैक्सिको को। तो फिर एक बार मैक्सिको न्यूज़ में है, आपको मैंने बोला था कमेंट सेक्शन में आप लिख के कैपिटल बताइए मैक्सिको को। मैक्सिको की एंड्रिया मेजा हैं, ये हैं एंड्रिया मेजा और इनको मैक्सिको का सॉरी मिस यूनिवर्स 2020 चुना गया है। तो मैक्सिको की एंड्रिया मेजा को मिस यूनिवर्स 2020 चुन लिया गया है। ओके, तो ध्यान में रखना है मिस यूनिवर्स 2020 कौन बनी है? मैक्सिको की एंड्रिया मेजा। इस तरह से याद रखिएगा सो that इसका कंट्री भी आपको याद रहे, क्योंकि क्या है कभी कभी कंट्री भी पूछ लेता है कि मिस यूनिवर्स 2020 एंड्रिया मेजा किस देश की रहने वाली हैं, तो ये मैक्सिको की हैं। ओके, एंड्रिया मेजा नाम याद रहेगा। चलिए अगला जो है वो ये एनर्जी फ्रंटियर के अनुसंधान के लिए प्रोफेसर सी एन आर राव को एनी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है। क्या है? एनी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार एनर्जी फ्रंटियर्स में अनुसंधान के लिए। और इस जो अवार्ड है, यह जो अवार्ड है एनी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, इसको मतलब ऊर्जा अनुसंधान के क्षेत्र की अगर हम बात करें तो इसका नोबेल पुरस्कार के रूप में माना जाता है। तो ये Bharat Ratna professor C N R Rao हैं और इनको एनी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। किसके लिए? एनर्जी फ्रंटियर में अनुसंधान के लिए। ठीक है, चलिए तो अवार्ड सेक्शन भी हमारा खत्म हो गया। ये अवार्ड सेक्शन में आपको ये दो न्यूज़ था। अब आते हैं पर्सन इन द न्यूज़ को देखते हैं। तो पर्सन इन द न्यूज़ में सबसे पहला नाम है सुशील कुमार का। काफ़ी चर्चा में थे। अब ये चर्चा में इसलिए नहीं थे क्योंकि कुछ मेडल जीते हैं, चर्चा में इसलिए थे कि उनके इन्होंने एक अपनी ही सहपाठी का हत्या कर दिया था, तो इसलिए इन पर हत्या का जुर्म अर्थात हत्या का जो है आरोप लगा है और ये अभी सलाखों के पीछे हैं। तो 2008 के ओलंपिक में ये बीजिंग कुश्ती में कांस्य पदक जीता था और 2012 के लंदन ओलंपिक्स में रजत पदक जीतने वाले सुशील कुमार को, ठीक है, तो दो बार ये ओलंपिक में जीत चुके हैं पदक, एक बार कांस्य और एक बार रजत। ठीक है, 2008 के बीजिंग जो ओलंपिक हुआ था उसमें इन्होंने कांस्य जीता था और जो 2012 का ओलंपिक हुआ था उसमें रजत पदक जीते थे सुशील कुमार। ये हैं सुशील कुमार, इन्होंने अपनी ही सहपाठी का हत्या किया था और उसी के जुर्म के में अभी सलाखों के पीछे हैं। चलिए अब आगे हम इसमें क्या देखेंगे। अगला न्यूज जो पर्सन है इन न्यूज वो है बोरिस जॉनसन। बोरिस जॉनसन की चर्चा हमने पहले भी किया था। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन। और अभी ये न्यूज़ में क्यों थे? क्योंकि इनके इन्होंने अपने मंगेतर कैरी साइमंड से विवाह कर लिया है। सो कैरी साइमंड से इन्होंने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने विवाह कर लिया है, इसलिए ये न्यूज़ में थे।
डेथ की अगर बात करें तो डेथ से लगभग प्रश्न उस तरह का नहीं पूछा जाता है। बस एक प्रश्न आप यहाँ से जो ध्यान में रखिएगा, जो हमारे नज़रिए से इंपॉर्टेंट है, वह है सुंदरलाल बहुगुणा जी का नाम। ठीक है, बाकी तो आप एक बार देख लीजिएगा, लेकिन सुंदरलाल बहुगुणा जी को हम यहाँ चर्चा करना चाहेंगे। ये प्रश्न अगर पूछेगा तो यहीं से पूछने वाला है। इनका जो संबंध है सुंदरलाल बहुगुणा जी का, ये पर्यावरणविद थे और इनका नाम चिपको आंदोलन से था। चिपको आंदोलन पढ़े होंगे आप बचपन में भी, और जब आप पर्यावरण पढ़ते हैं तो उसमें भी सुंदरलाल बहुगुणा जी का नाम आता है। चिपको आंदोलन के प्रणेता इनको बोला जाता है। ठीक है, तो चिपको आंदोलन के प्रणेता किनको बोला जाता था? सुंदरलाल बहुगुणा का। इनका हाल ही में निधन हो गया, चौरानवे वर्ष की आयु में ऋषिकेश के एक अस्पताल में इनका निधन हुआ है। ठीक है, अब चिपको आंदोलन की बात करें तो चिपको आंदोलन में भूमिका के लिए इनको 1987 में राइट लाइवलीहुड पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। कब? 1987 में राइट लाइवलीहुड पुरस्कार से सम्मानित किया गया था चिपको आंदोलन में भूमिका के लिए। उन्नीस सौ इक्यासी में भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित करने की घोषणा किया था। और उसके बाद इनके बारे में और क्या था, किंतु उन्होंने इसे स्वीकार नहीं किया था। बाद में इसको 2009 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। ठीक है, सो सुंदरलाल बहुगुणा जी का आपको नाम याद रखना है। 1981 में भारत सरकार ने पद्मश्री देने का घोषणा किया था, बट इन्होंने स्वीकार नहीं किया था। फिर बाद में 2009 में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। तो इतनी बातें आपको याद रखना है। खैर, ये तो अवार्ड तो नहीं पूछेगा, आपसे बस ये पूछने वाला है कि सुंदरलाल बहुगुणा जी का संबंध किससे है, तो पर्यावरणविद थे, चिपको आंदोलन के प्रणेता थे। ठीक है, एक और हैं व्यक्ति जिनका हम चर्चा करना चाहेंगे, के के अग्रवाल जी का। के के अग्रवाल जी जो हैं ये हृदय रोग विशेषज्ञ थे। और मैं आपको बता दूं my dear friends कि ये जब से कोरोना हुआ, इनके वीडियो आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे। तो ये ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने बहुत सारे अवधारणाएं कोरोना के बारे में कि कैसे घर पर बैठे आप कोरोना का इलाज कर सकते हैं और किस तरह से आप जान सकते हैं कि कोरोना हुआ है आपको या नहीं, काफ़ी वीडियो इन्होंने बनाया और लोगों को बताया। डॉक्टर बी सी राय पुरस्कार से सम्मानित डॉक्टर के के अग्रवाल 2010 में पद्मश्री से सम्मानित भी किया गया था इनको। और ये प्रसिद्ध हृदय रोग विशेषज्ञ व इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के अखिल भारतीय अध्यक्ष भी रह चुके थे। तो के के अग्रवाल क्या थे? हृदय रोग विशेषज्ञ थे। इनका नाम आपको जानना चाहिए। चलिए, बाकी rest of all not too much important, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। देखिए, आपको एक स्मार्ट स्टडी करनी है। हर व्यक्ति का नाम अगर आप याद करने बैठे तो आपसे पॉसिबल नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है वो भी भूल जाइएगा। तो यहाँ से आपको डेथ से दो ही व्यक्ति का नाम आपको याद रखना है, सुंदरलाल बहुगुणा और के के अग्रवाल जी का। सुंदरलाल बहुगुणा जी का संबंध चिपको आंदोलन से था और के के अग्रवाल जी का संबंध क्या था? हृदय रोग विशेषज्ञ थे। अब अगला सेक्शन है हमारा ईयर एंड डेज, जो महत्वपूर्ण डेज हैं उनको देख लेते हैं। यहाँ से कुछ महत्वपूर्ण दिवस की अगर हम बात करें तो एक मई को देखिए तीन पड़ता है, वो है अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस अर्थात मजदूर दिवस, ठीक है, और एक मई को ही गुजरात दिवस और महाराष्ट्र दिवस भी मनाया जाता है। तो इतनी बातें आपको ध्यान रखना है एक मई के बारे में।
दो मई की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय हास्य दिवस दो मई को मनाया जाता है। तीन मई को विश्व की प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। पाँच मई विश्व अस्थमा दिवस, आठ मई विश्व थैलेसीमिया दिवस और आठ मई को ही विश्व रेड क्रॉस दिवस भी मनाया जाता है। तो ये प्रश्न आपको याद रखना है, यहाँ से तीन मई वाला को याद रखना है आपको और एक मई अर्थात मई दिवस के रूप में जो मनाया जाता है उसको याद रखना है। उसके बाद अलावे आठ मई को विश्व प्रवासी दिवस भी इस बार मनाया गया, ठीक है। तो मई का जो दूसरा शनिवार था विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, वर्ष में दो बार मई और अक्टूबर के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है, ठीक है। World world migratory world day जो है साल में कितने बार मनाया जाता है? दो बार, ये भी प्रश्न बनता है। तो साल में दो बार मनाया जाता है और मई में और अक्टूबर में दोनों में दूसरे शनिवार को मनाया जाता है। तो इस बार जो शनिवार दूसरा था वो आठ मई को पड़ा, तो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस जो है आठ मई को मनाया जाता है। अगर BPSC में प्रश्न ये आ जाए, BPSC में प्रश्न आ जाए यह प्रश्न विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, तो आपको कौन से ऑप्शन लगाने हैं? अगर आठ मई दे दिया तो क्या आप मारोगे? अगर आपने आठ मई को मार दिया तो आपका प्रश्न गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि उसमें ऑप्शन ई जो प्रावधान है ना उसमें है होता है उपयुक्त में से कोई नहीं है और उपयुक्त में से एक से अधिक। तो चूंकि साल में दो बार मनाया जाता है तो ऑप्शन आपका अगर आठ मई को सिर्फ लगाते तो गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम सचेत कर दिए, अगर इस तरह का प्रश्न अगर आता है तो ध्यान रखिएगा। ग्यारह मई को देख लेते हैं। ग्यारह मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस अर्थात नेशनल टेक्नोलॉजी डे मनाया जाता है। सिक्किम की स्थापना को देख लेते हैं। सोलह मई को सिक्किम गणराज्य की जो स्थापना हुआ था सोलह मई उन्नीस सौ पचहत्तर को हुआ था। तो याद रखना है सिक्किम की स्थापना कब हुआ था? सोलह मई उन्नीस सौ पचहत्तर को हुआ था। तो इसलिए सोलह मई को सिक्किम दिवस के रूप में मनाते हैं। इसके अलावा एक बार ये सारे दिवस को देख लीजिएगा, सारे को कवर करना उचित नहीं है, बस एक बार देख लीजिए फटाफट। सत्रह मई विश्व उच्च रक्तचाप दिवस, फिर उसके बाद इकतीस मई की बात करते हैं, एक जो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर इकतीस मई को क्या है? विश्व तंबाकू निषेध दिवस। बस ये था हमारा ईयर्स और डेज से, ठीक है। अगर आपको और लगे तो वीडियो को पॉज करिएगा और उसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए या देख लीजिएगा। बाद में जहाँ तक पीडीएफ की बात रही तो पीडीएफ आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगा, अभी तो नहीं मिल पाएगा, इसको कवर करने के बाद आपको पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। कोशिश की जाएगी कि आपको पीडीएफ इसका प्रोवाइड कर दिया जाए। चलिए Books की बात करते हैं हम। अब हम Books की बात करें तो Books में कौन कौन इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। चलिए एक एक कर देख लेते हैं। सबसे पहला Books जो फेमस Books है वो है stories I must tell. Stories I must tell the emotion life अर्थात the emotional life of an actor जो है कबीर बेदी का है। किसका है? कबीर बेदी का। कंफ्यूजन मत होइएगा कबीर बेदी और किरण बेदी में, ये कबीर बेदी का है, ये एक्टर हैं और इन्होंने लिखा है stories I must tell the emotional life of an actor, ठीक है। तो कबीर बेदी का संबंध एक्टर से है, तो एन एक्टर जो लाइफ, ये जो बुक है कबीर बेदी के द्वारा लिखा गया है। अगला इंपॉर्टेंट बुक है India and Asian geopolitics. India and Asian geopolitics Shivshankar Menon के द्वारा लिखा गया है। अगला है how to avoid a climate disaster. क्या है? How to avoid a climate disaster, याद रखिएगा इसको।
बिल गेट्स के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। इंडियाज पावर एलीट, ठीक है, India's power elite caste class and culture revolution Sanjay Baru के द्वारा लिखा गया है। Sule one man one hope जो है जॉन ग्रिसम के द्वारा लिखा गया है। Sule one man one hope किसके द्वारा लिखा गया है? जॉन ग्रिसम के द्वारा लिखा है। तो इतनी बातें बुक से आपको याद रखनी है। सो बुक सेक्शन भी हमारा खत्म हो गया। तो हमने अब तक कौन कौन से सेक्शन देखा? Appointment, award, person in news, years और बुक। अब अभी जो बचा है वो है एक्सीडेंट और खेलकूद, इसको कवर करेंगे। उससे पहले कुछ स्पेस को देख लेते हैं। स्पेस से जो न्यूज रहा है उसको देखते हैं। स्पेस एक्स का कैप्सूल अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन से चार अंतरिक्ष यात्रियों को वापस पृथ्वी पर लाया गया, ठीक है। तो स्पेस एक्स एलन मस्क की निजी स्पेस एक्स कंपनी, ये अमेरिका का है, ठीक है। क्या है? स्पेस एक्स जो है वो अमेरिका का एक कंपनी है। एलन मस्क, जिनका नाम है एलन मस्क, उन्हीं का एक प्राइवेट है। तो स्पेस एक्स के कैप्सूल रेजिलेंस के जरिए जो चार अंतरिक्ष यात्री वहाँ थे अंतरिक्ष स्टेशन पर, उनको लाया गया। इसके बाद जो अगला न्यूज है, यहाँ से कुछ नहीं है। अब हम देख लेते हैं एक्सीडेंट्स को, ठीक है। तो स्पेस से एक न्यूज़ था, अब हम देखते हैं एक्सीडेंट को। स्पेशल साइंस एंड टेक्नोलॉजी अलग कवर किया जाएगा। यहाँ एक स्पेस से बस थोड़ा सा जो स्पेस से आपको जो ध्यान रखना है, बस ये नाम याद रखिए, स्पेस एक्स कंपनी, ठीक है, एलन मस्क का है। किनका है? एलन मस्क का स्पेस एक्स कंपनी है, प्राइवेट आर्म्स है अमेरिका का, ठीक है। स्पेस कंपनी के लिए प्राइवेट आर्म्स है अमेरिका, अर्थात नासा का प्राइवेट आर्म भी आप बोल सकते हैं। चलिए अगला हम देखते हैं एक्सीडेंट से। तो हाल ही में चर्चा में था भारतीय वायुसेना का मिग 21 विमान पंजाब के मोगा के निकट दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, जिसमें पायलट शहीद हो गए थे। तो काफ़ी चर्चा में रहा था। इनका नाम था स्क्वाड्रन लीडर अभिनव चौधरी, ठीक है। तो ये जब वहाँ से इजेक्ट किए, क्या होता है जनरली कि फाइटर जब गिरने वाला होता है तो पायलट एक इजेक्शन का प्रोविजन होता है, तो उसमें पायलट इजेक्ट करते हैं। हालांकि इजेक्ट करने के बाद भी ये बच नहीं पाए और इनकी मौत हो गई, ठीक है। तो इनका नाम था स्क्वाड्रन लीडर अभिनव, ठीक है। और भारतीय वायुसेना का मिग 21 विमान का दुर्घटनाग्रस्त हुआ था, कहाँ पर? पंजाब के मोगा डिस्ट्रिक्ट में। चलिए अगला न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये कि इटली में आल्प्स पर्वत श्रृंखला में केबल कार, केबल कार दुर्घटना में चौदह लोगों की मृत्यु। केबल कार क्या होता है? दो पहाड़ियों के बीच में आप देखेंगे कि इस तरह से एक रोपवे जो होता है और उसमें छोटे-छोटे आप देखे होंगे केबल कार। तो इसमें चौदह लोगों की मृत्यु होगी। और जो आपको ध्यान रखना है बस ये कि आल्प्स पर्वत कितने लोगों की मृत्यु हो गई, बस ये आपकी जानकारी चाहिए। बट पॉइंट इज दैट क्या ध्यान रखना, आल्प्स पर्वत। आल्प्स पर्वत कहाँ है? इटली में। आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा आल्प्स पर्वत कहाँ है, इनमें से कौन से देश में है, तो इटली में है। चलिए अगला न्यूज कांगो से है। तो कांगो में नीरागुंगा ज्वालामुखी है। क्या है? एक वोल्केनो है जिसका नाम है नीरागुंगा ज्वालामुखी, उसमें विस्फोट हुआ था। सो बस आपको याद रखना है माउंट नीरागुंगा, ठीक है। माउंट नीरागुंगा कहाँ है? कांगो में है। बस इतनी सी बातें आपको याद रखनी है। माउंट नीरागुंगा कहाँ है? कांगो। और कांगो कहाँ है? अफ्रीकी महाद्वीप में है। कहाँ है? अफ्रीकी महाद्वीप में। सो हमारा एक्सीडेंट पोर्शन भी खत्म हो गया। अब हम देखेंगे खेलकूद वाला पोर्शन, ठीक है। खेलकूद वाला पोर्शन में क्या है? खेलकूद वाला पोर्शन में सबसे पहले आते हैं क्रिकेट का। तो खेलकूद पोर्शन तो ऐसे भी आप लोगों का पसंदीदा सेक्टर रहा है, तो चलिए देख लेते हैं एक बार क्रिकेट के बारे में चर्चा कर लेते हैं। श्रीलंका और बांग्लादेश टेस्ट श्रृंखला हुआ था। दो टेस्ट मैचों की जो श्रृंखला हुई थी उसमें बांग्लादेश ने यह श्रृंखला दो एक से अपने नाम कर लिया, ठीक है। बस ये पूरा कहानी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, बस ये ध्यान रख ले श्रीलंका बांग्लादेश टेस्ट श्रृंखला में बांग्लादेश ने यह श्रृंखला अपने नाम कर लिया दो एक से। तो ये काफ़ी बड़ी विन है बांग्लादेश के लिए। बैडमिंटन की बात करते हैं तो बैडमिंटन में आपको क्या ध्यान रखना है, यूरोपीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2021 की अगर हम बात करें तो यूक्रेन में कीव में संपन्न हुए यूरोपीय बैडमिंटन चैंपियनशिप में पुरुषों का एकल खिताब जो है डेनमार्क के एंडर्स एंटोनसेन, ठीक है, एंडर्स एंटोनसेन ने फाइनल में अपने ही देश के विक्टर एक्सेलेंस को हराकर जीता, ठीक है। तो बस ये ध्यान रखिएगा, यूरोपीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2021 में जो मेंस में सिंगल्स में कौन जीते हैं, एंडर्स एंटोनसेन ने जीता है, ठीक है। और महिला में की अगर हम बात करें तो स्पेन की कैरोल स्पेन की कैरोलिना मारिन जीते हैं। तो पुरुष वर्ग में डेनमार्क के एंडर्स एंटोनसेन और महिला वर्ग में कौन जीते हैं, कैरोलिना मारिन। और कैरोलिना मारिन कहाँ के हैं, स्पेन का, इनका नाम याद रखिएगा। चलिए इसके अलावा आपको फुटबॉल देखते हैं। फुटबॉल में क्या है, एटलेटिको मैड्रिड, ठीक है, ग्यारहवां लीग। वैसे फुटबॉल ये आपको पूछेगा नहीं एग्जाम में, ठीक है। तो एटलेटिको मैड्रिड का ग्यारहवां लीग जो है खिताब स्पेनिश लीग के ला लीगा लीग टूर्नामेंट का आयोजन सितंबर मई 2021 के दौरान हुआ था। 23 मई को एटलेटिको मैड्रिड टीम इसकी विजेता बनी और एटलेटिको टीम ने ग्यारहवीं बार यह खिताब जीता। Anyway this is not much important from your exam point of view. उसके बाद जो आपको ध्यान में रखना है, गोल्फ से तो जनरली बहुत कम क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। मुक्केबाजी की बात कर लेते हैं जहाँ से इंडिया का संबंध है। सो मुक्केबाजी की अगर हम बात करें तो एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप हुआ था हाल ही में, कहाँ पर, दुबई में। तो सबसे पहले तो इसका आयोजन स्थान आपको ध्यान रखना है, एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 कहाँ हुआ था, दुबई में हुआ था। ओके, इसमें भारत ने टोटल कितना पदक जीता था, टोटल पंद्रह पदक जीते थे। कितना, पंद्रह। उसमें कौन कौन था, दो स्वर्ण अर्थात दो गोल्ड, पाँच सिल्वर और आठ ब्रॉन्ज, ठीक है, पाँच दो सात और आठ पंद्रह, टोटल पंद्रह पदक जीता था और भारत का स्थान रहा था चौथा, फोर्थ पोजीशन, ठीक है। तो एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत का स्थान चौथा रहा और भारत ने टोटल दो गोल्ड, पाँच सिल्वर और आठ ब्रॉन्ज जीता था। एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप कहाँ हुआ था, दुबई में हुआ था, यूएई में।
प्रथम, द्वितीय और तृतीय पोजीशन पर कौन रहा था? कजाकिस्तान प्रथम पर, उज्बेकिस्तान द्वितीय पर और मंगोलिया तृतीय स्थान पर रहा था। ध्यान में रहेगा। एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप दुबई में हुआ था। भारत का स्थान चौथा रहा। भारत ने टोटल पंद्रह पदक जीते, दो गोल्ड, पाँच सिल्वर, आठ ब्रॉन्ज। पहला स्थान किसका था? कजाकिस्तान का था। इतनी बातें ध्यान में रखिए। दो गोल्ड वाले का नाम आप पढ़ लीजिए, बाकी का नाम उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। दो गोल्ड वाले का नाम था पुरुष वर्ग में, एक स्वर्ण जो जीते थे, और यहाँ देख लेते हैं, उनका नाम है संजीत कुमार। ठीक है, क्या नाम है? संजीत कुमार जीता था पुरुष वर्ग में संजीत कुमार, और ये अमित पंघाल रजत जीते थे। तो इसके अलावा महिला वर्ग में देख लेते हैं, एक पुरुष वर्ग और एक महिला वर्ग में स्वर्ण मिला था। तो महिला वर्ग में नाम है पूजा रानी का, ये सेवेंटी फाइव के जी में, ठीक है, सेवेंटी फाइव के जी वेट होता है, एक व्यक्ति का इंडिविजुअल वेट होता है, उसमें अपना ये हिस्सा लेते हैं गेम में। तो पूजा रानी पचहत्तर की जो केजी का जो वेट था, भार था, उसमें उन्होंने जीता स्वर्ण पदक। और संजीत कुमार इक्यानवे के जी जो हैवी वेट होता है उसमें इन्होंने जीता है। ठीक है, तो इन दोनों का नाम याद रखना है, संजीत कुमार और पूजा रानी। इनका संबंध किससे है? कुश्ती से, और इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है भारत के लिए। भारत के लिए स्वर्ण पदक संजीत कुमार और पूजा रानी ने जीता। ठीक है, एक पुरुष वर्ग में और एक महिला वर्ग में। एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप जो कि दुबई में हुआ था। इसके बाद आपको एक ध्यान रखना है, हॉकी के जो अध्यक्ष हैं, हॉकी के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? हॉकी के इनको दूसरे टर्म के लिए भी नियुक्त कर गया, इनका नाम है नरेंद्र बत्रा। ठीक है, ये है नरेंद्र बत्रा, और इनको हॉकी के दूसरे टर्म के लिए भी अपॉइंट कर दिया गया है। मैड्रिड ओपन, अब देख लेते हैं, थोड़ा टेनिस चलते हैं। टेनिस जो है मैड्रिड ओपन, अलेक्जेंडर जरेब, ठीक है, अलेक्जेंडर जरेब व आर्यन सबालेंका ने इस एकल मैड्रिड ओपन का खिताब जीत लिया है। यहाँ लिस्ट दिया हुआ है मैड्रिड ओपन का, इसको एक बार ध्यान से देख लीजिएगा। पुरुष वर्ग में विजेता हैं अलेक्जेंडर जरेबा जो कि जर्मनी के हैं, और महिला वर्ग की अगर हम बात करें तो महिला वर्ग में आर्याना साबालेंका है, ये बेलारूस की हैं। ठीक है, ये दोनों का नाम याद रखिएगा मैड्रिड ओपन। अब इसके बाद जो आपको ध्यान देना है वो है इटालियन ओपन। ठीक है, इटालियन ओपन में जो है, इटालियन ओपन जिसे रोम मास्टर के नाम से भी जाना जाता है, रोम में नौ से सोलह मई दो हज़ार इक्कीस को संपन्न हुआ था। इसमें पुरुष व महिला वर्ग के जो एकल खिताब था, तो पुरुष वर्ग में राफेल नडाल ने जीता था। इटालियन ओपन दो हज़ार इक्कीस का जो खिताब है पुरुष वर्ग में ये राफेल नडाल हैं, इन्होंने खिताब जीता था। और महिला वर्ग में जो खिताब है वो कौन जीते हैं, इसको आपको मैं बता देता हूँ। महिला वर्ग में ईगा सिवटेक, ठीक है, ईगा सिवटेक जो है वो महिला वर्ग में जीते हैं। और पुरुष वर्ग में राफेल नडाल ने ना नोवाक जोकोविच को हराया था। ठीक है, नोवाक जोकोविच को हराया था मुकाबले में। नोवाक जोकोविच कहाँ के रहने वाले हैं? सर्बिया के रहने वाले हैं। सो इटालियन ओपन का खिताब राफेल नडाल ने जीता था, बस ये ध्यान में रखिए। और महिला ओपन में कौन जीता था? ईगा सिवटेक ने जीता था।
तो चलिए एक बार इसको थोड़ा और होगा न्यूज़, इसको हम देख लेते हैं। सो यहाँ देख लीजिए, ये लिस्ट पूरा दिया गया है। ये लिस्ट आप देख लीजिए इटालियन ओपन 2021 का, जो कि रोम में आयोजित हुआ था। पुरुष वर्ग में कौन जीता? राफेल नडाल ने, जो कि स्पेन के रहने वाले हैं। और इसके उप विजेता कौन हुए थे? नोवाक जोकोविच, इन्होंने नोवाक जोकोविच को हराया था। और महिला वर्ग में ईगा सिवटेक, जो कि पोलैंड के रहने वाली हैं, उप विजेता कैरोलिना रही, जो कि चेक गणराज्य के रहने वाली हैं। पुरुष युगल में देखिए निकोला मेक्टिक व मेट पैविक को, जो दोनों क्रोएशिया के रहने वाले हैं। और महिला युगल में अगर बात करें तो सैरान फिंचमैन और यूलिना ओल्मोस, ठीक है, यूलिना ओल्मोस जो कि मैक्सिको के रहने वाले हैं, तो इन्होंने जीता है इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2021। सो आपको मेन याद रखना है राफेल नडाल का नाम और ईगा सिवटेक का नाम, यहीं से क्वेश्चन बनता है। फार्मूला वन की बात करें तो फार्मूला वन आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर कीजिएगा। लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक करने में कंजूसी मत दिखाइएगा। आपको हम पार्ट थर्ड जल्द लेकर इसको अपलोड करेंगे। पार्ट थर्ड में हमने बताया था कि क्या-क्या कवर करेंगे, विज्ञान प्रौद्योगिकी, आर्थिक परिदृश्य, मिसलेनियस, चर्चित अवधारणाएं और स्मरणीय तत्व। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है पार्ट थर्ड को भी। सो तब तक इन दोनों को देखिए आप, तो फिर हमें विदा दीजिए, तो फिर मिलते हैं पार्ट थर्ड में। चलिए धन्यवाद।